हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आप सभी के प्यारे चैनल BLACKBOARD में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। आज हम डिस्कस करेंगे क्रिया विशेषण के बारे में। क्रिया विशेषण एक ऐसा इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो हर एग्ज़ाम में पूछा जाता है और ये बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न भी क्रिएट करता है। तो आज मैं आपके लिए ऐसी आसान ट्रिक लेकर आई हूँ जिसके माध्यम से आपकी सारी कन्फ्यूज़न दूर होने वाली है। तो वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक ज़रूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहले हम जानेंगे क्रिया विशेषण की परिभाषा। क्रिया विशेषण शब्द में ही क्रिया विशेषण की परिभाषा छिपी है। कैसे देखिए, क्रिया विशेषण जो शब्द क्रिया की विशेषता बताए वही है क्रिया विशेषण। देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है, क्रिया की विशेषता बताने वाले अविकारी शब्दों को क्रिया विशेषण कहते हैं। यह चीज़ ध्यान रखिएगा, अविकारी शब्द होगा, विकारी शब्द नहीं होगा। यानी जो क्रिया की विशेषता बताएगा वह अविकारी शब्द रहेगा। जैसे देखिए एग्जाम्पल, तुरंत, अभी, आज, यथाशीघ्र, अवश्य, कुछ, ये सब जो है क्रिया विशेषण के एग्जाम्पल हैं। चलिए अब इसके भेद के बारे में जानते हैं जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और एग्ज़ाम में लगातार पूछा जाता रहता है। क्रिया विशेषण के भेद। क्रिया विशेषण के कितने भेद हैं? चार भेद हैं। यह चीज़ ध्यान रखिएगा। अब आप इसे याद कैसे करेंगे, देखिए इसकी ट्रिक देखिए। विशेषण में कितने वर्ण हैं? चार वर्ण हैं ना। देखिए एक, दो, तीन, चार, चार वर्ण हैं। तो इस तरह ध्यान रखिएगा, क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं। और विशेषण जब पूछा जाए तो उसके भी चार भेद होते हैं। तो आपको यहाँ पर कंफ्यूज होने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि विशेषण के भी चार भेद होते हैं और क्रिया विशेषण के भी चार भेद होते हैं। तो बस आप इस तरह याद रखिए, विशेषण में चार वर्ण हैं तो विशेषण के चार भेद, और क्रिया विशेषण पूछा जाए तो उसके भी चार भेद। क्रिया विशेषण के चार भेद कौन-कौन से हैं देखिए, जिनसे समय-समय पर एग्जाम में क्वेश्चन बनता रहता है। भेद हैं कालवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण और परिमाणवाचक क्रिया विशेषण।
फ्रेंड्स, ये जो भेद यहाँ दिए गए हैं ये अर्थ के आधार पर हैं, ध्यान रखिएगा।
तो चलिए इन भेदों को थोड़ा डिटेल में समझते हैं। देखिए, पहला है कालवाचक क्रिया विशेषण। इसकी परिभाषा है, जो अविकारी शब्द क्रिया होने के कारण समय का बोध कराते हैं वह है कालवाचक क्रिया विशेषण। काल का अर्थ ही होता है समय, तो इस तरह ध्यान रखिएगा। जो अविकारी शब्द क्रिया के होने का समय का बोध कराएं वही है कालवाचक क्रिया विशेषण। जैसे देखिए, आज, कल, सदा, परसों, लगातार, प्रतिदिन, निरंतर, अभी, शीघ्र, बार बार।
ये फ्रेंड्स मैंने वही इम्पोर्टेंट लिए हैं जो ज़्यादातर एग्ज़ाम में पूछे गए हैं, तो इन्हें ध्यान रखिएगा। चलिए अब इन्हें वाक्य प्रयोग में समझते हैं जो लगातार एग्ज़ाम में पूछा जाता रहता है। देखिए, मैं अभी जा रहा हूँ। अब इसके लिए आप ट्रिक क्या यूज़ करेंगे? जहाँ पर आपको कालवाचक क्रिया विशेषण पहचानना हो वहाँ पर आप ट्रिक यूज़ करेंगे कब, क्या लगाएंगे कब, इसे ध्यान रखिएगा। देखिए अब कब से प्रश्न कीजिए, मैं अभी जा रहा हूँ, मैं कब जा रहा हूँ, अभी जा रहा हूँ। तो आंसर मिल रहा है ना, आंसर मिल रहा है अभी। तो अभी क्या है? कालवाचक क्रिया विशेषण। फिर कभी चलेंगे, कब चलेंगे? फिर कभी चलेंगे। तो फिर कभी क्या है? कालवाचक क्रिया विशेषण। जल निरंतर बह रहा है, जल कब बह रहा है? निरंतर यानी लगातार। यह भी समय का बोध करा रहा है और ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूज करता है, तो इसको आप एग्जाम्पल को ही ऐसे ही ध्यान रखिएगा अच्छे से। हम अब जा सकते हैं, कब जा सकते हैं? अब जा सकते हैं। आंसर मिल रहा है ना, हम अब जा सकते हैं। तो अब क्या है? कालवाचक क्रिया विशेषण है। और देखिए, मैंने सुबह खाना खाया था। कब खाना खाया था? सुबह खाना खाया था। श्याम कल मेरे घर आएगा। कब आएगा? कल आएगा। कब का आंसर मिल रहा है ना, तो ये है कालवाचक क्रिया विशेषण। आज बरसात हुई, कब बरसात हुई? आज। तो आज क्या है? कालवाचक क्रिया विशेषण। तुम्हारा मित्र अभी आ जाएगा, कब आ जाएगा? अभी आ जाएगा। तो अभी क्या है? कालवाचक क्रिया विशेषण है। इस तरह आप एक आसान ट्रिक से इसे बहुत इजीली ध्यान रख सकते हैं। अगला देखिए, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। जो अविकारी शब्द क्रिया की रीति, रीति का मतलब क्या होता है? तरीका का बोध कराते हैं, वही है रीतिवाचक क्रिया विशेषण। जैसे है सचमुच, ठीक, अवश्य, धीरे धीरे, अचानक, गलत, सही, ऐसे वैसे आदि। ये सब क्या है? ये सब रीतिवाचक क्रिया विशेषण हैं। अब देखिए इनका वाक्य में प्रयोग कैसे किया जाता है, जो ज़्यादातर एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए, राम तेज दौड़ता है। अब हम इसके लिए ट्रिक क्या यूज़ करेंगे, कैसे यूज़ करेंगे। अब आप इसे याद कैसे रखेंगे, सिर्फ एक लाइन याद रखिए, ये आपको एकदम आसान से याद हो जाएगी। देखिए, हे भगवान कैसे रीत बनाई। क्या बोलेंगे आप? हे भगवान कैसे रीत बनाई। तो कैसे से हो गया, कैसे इसकी ट्रिक है, रीति से हो गया रीतिवाचक क्रिया विशेषण। इस तरह आप ध्यान रखिए। अब चलिए यहाँ पर कैसे से प्रश्न कीजिए, देखिए आंसर मिलता है या नहीं। मिल जाएगा तो रीतिवाचक क्रिया विशेषण, नहीं मिलेगा तो नहीं होगा। राम कैसे दौड़ता है? राम तेज दौड़ता है, तो तेज क्या है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण। मीरा कैसे चलती है? मीरा धीरे धीरे चलती है, तो धीरे धीरे क्या है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण। वह अचानक चला गया, वह कैसे चला गया? अचानक चला गया, तो अचानक क्या है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण। राजेश अवश्य आएगा, राजेश कैसे आएगा? अवश्य आएगा, तो अवश्य क्या है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण। अगला देखिए, आदित्य सही पढ़ रहा है। आदित्य कैसे पढ़ रहा है? सही पढ़ रहा है, तो सही क्या है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण। दिन जल्दी जल्दी ढल रहा है, दिन कैसे ढल रहा है? जल्दी जल्दी। ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। राम ऐसे कार्य करता है, राम कैसे कार्य करता है? ऐसे कार्य करता है। ऐसे क्या है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण। महेश ध्यान से चलता है, महेश कैसे चलता है? ध्यान से चलता है। इस तरह आप इन्हें ध्यान रख सकते हैं। अगला देखिए, अगला है स्थानवाचक क्रिया विशेषण। जो अविकारी शब्द किसी क्रिया के होने के स्थान का बोध कराते हैं वह स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे यहाँ वहाँ, उस ओर, इस ओर, ऊपर नीचे, अंदर बाहर, दाएं बाएं आदि। ये सब क्या है? ये सब स्थानवाचक क्रिया विशेषण हैं। अब इनका वाक्य में प्रयोग देखिए। अब इसके लिए ट्रिक हम क्या यूज़ करेंगे, कहाँ यूज़ करेंगे। जब आपको किसी भी स्थान के बारे में जानना होता है तो आप पूछते हैं ना कहाँ कहाँ, तो उसी तरह ध्यान रखिए। स्थानवाचक क्रिया विशेषण के लिए ट्रिक क्या होगी? कहाँ होगी। देखिए कैसे, श्याम बाहर जा रहा है। श्याम कहाँ जा रहा है? बाहर जा रहा है। भीतर जाकर बैठो। कहाँ जाकर बैठो? भीतर जाकर बैठो। नीता कहाँ गई? नीता वहाँ गई। मेरा कमरा कहाँ है? मेरा कमरा ऊपर है। तो ये बाहर, भीतर, वहाँ, ऊपर, ये सब क्या है? ये सब स्थानवाचक क्रिया विशेषण है। और देखिए, तुम अंदर जाओ। तुम कहाँ जाओ? अंदर जाओ। कहाँ से चले आओ? वहाँ से चले आओ। ये अंदर और वहाँ क्या है? स्थानवाचक क्रिया विशेषण। कनिका इस ओर गई। कनिका कहाँ गई? इस ओर गई। तो इस ओर क्या है? स्थानवाचक क्रिया विशेषण। सीता मेरे पास बैठी है। सीता कहाँ बैठी है? मेरे पास। तो पास क्या है? स्थानवाचक क्रिया विशेषण। इस तरह इन्हें ध्यान रखिएगा। अगला देखिए, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। जो अविकारी शब्द किसी क्रिया के परिमाण और उसकी संख्या का बोध कराते हैं वह परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे देखिए, बहुत, अधिक, थोड़ा, कुछ, इतना, उतना, बस, मात्र आदि। ये सब क्या है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। अब इनका वाक्य में प्रयोग देखिए कैसे होता है और इसे हम एग्जाम में कैसे पहचानेंगे, उसके लिए ट्रिक क्या है? कितना है। परिमाणवाचक के लिए ट्रिक क्या है? कितना। परिमाण का अर्थ होता है ना माप तौल, तो माप तौल के लिए कितना यूज़ किया जाता है, कितना किलो, कितना ग्राम, इस तरह यूज़ किया जाता है ना। वैसे यहाँ माप तौल की इकाई तो नहीं रहेगी, यह चीज़ ध्यान रखिएगा। राम अधिक खाना खाता है। राम कितना खाना खाता है? अधिक खाना खाता है। तो अधिक क्या है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। थोड़ा थोड़ा अभ्यास कीजिए। कितना अभ्यास कीजिए? थोड़ा थोड़ा अभ्यास कीजिए। थोड़ा थोड़ा क्या है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। अमित अत्यंत बुद्धिमान है। अमित कितना बुद्धिमान है? अत्यंत बुद्धिमान है। तो अत्यंत क्या है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। अखिलेश बहुत पढ़ता है। अखिलेश कितना पढ़ता है? बहुत पढ़ता है। बहुत क्या है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। और देखिए, मोहन कम बोलता है। मोहन कितना बोलता है? कम बोलता है। कम क्या है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तुम्हारे पास अधिक पैसे हैं, तो अधिक क्या है? अधिक परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। तुम्हारे पास कितने पैसे हैं? अधिक पैसे हैं। अधिक शब्द परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। अर्जुन कुछ तीर लाओ। अर्जुन कितना तीर लाओ? कुछ तीर लाओ। कुछ क्या है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। ट्रेन काफ़ी देरी से चल रही है। ट्रेन कितनी देरी से चल रही है? काफ़ी देरी से चल रही है। तो काफ़ी क्या है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे ज़रूर ध्यान रखिएगा, ये पूछा गया है एग्जाम में। अगला देखिए, अगला है क्रिया विशेषण के कुछ प्रमुख वाक्य, ये इनके भेदों पर आधारित हैं। तो चलिए अब इन्हें ट्रिक के माध्यम से सॉल्व करते हैं। देखिए कैसे पहचानेंगे एग्जाम के समय में कि इनमें कौन सा क्रिया विशेषण है। देखिए, रवि थोड़ी सी मिठाई खाओ। थोड़ी सी क्या है? थोड़ी सी मात्रा है ना, तो मात्रा के लिए हम कौन सी ट्रिक अप्लाई करेंगे? मात्रा यानी परिमाण के लिए हम कितना यूज़ करेंगे ना। तो देखिए, रवि कितनी मिठाई खाओ, रवि थोड़ी सी मिठाई खाओ। तो ये थोड़ी सी क्या है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है, ध्यान रखिएगा। यथासंभव दूसरों की मदद करो। कैसे दूसरों की मदद करो? यथासंभव। जहाँ पर कैसे से हम प्रश्न करेंगे वहाँ कौन सा होगा? वहाँ रीतिवाचक होगा। तो यहाँ पर ये जो यथासंभव है ये क्या है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण। मैंने उसे मात्र दस रुपए दिए। मैंने उसे कितने रुपए दिए? मात्र दस रुपए। तो ये मात्र क्या है? यह है परिमाणवाचक विशेषण। माताजी ऊपर सो रही हैं। अब यहाँ हम कहाँ से प्रश्न करेंगे? माताजी कहाँ सो रही हैं? ऊपर सो रही हैं। तो ऊपर क्या है? स्थानवाचक क्रिया विशेषण। क्या है? स्थानवाचक। इस तरह ध्यान रखिएगा, ये जो वाक्य दिए गए हैं ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इन्हें अच्छे से समझिएगा। वाक्य एज it is ऐसे तो नहीं रहेगा, लेकिन जो इसके अंतर्गत शब्द आए हैं जिन्हें मैं आपको बता रही हूँ कि ये कौन सा क्रिया विशेषण है, ये शब्द बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इन्हें ज़रूर ध्यान रखिएगा। वह भली भांति नाच लेता है। कैसे नाच लेता है? भली भांति। तो भली भांति क्या है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण। वह बहुत थक गया है। वह कितना थक गया है? बहुत थक गया है। तो बहुत क्या है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। गायत्री अंदर बैठी है। गायत्री कहाँ बैठी है? अंदर बैठी है। तो अंदर क्या है? स्थानवाचक क्रिया विशेषण। स्थानवाचक। इतना ही पढ़ लो। कितना पढ़ लो? इतना पढ़ लो। इतना क्या है? परिमाणवाचक है। इतना क्या है? परिमाणवाचक। इस तरह ध्यान रखिएगा। अगला देखिए, दीप धीरे धीरे जलने लगा। दीप कैसे जलने लगा? धीरे धीरे। तो धीरे धीरे किस में आएगा? रीतिवाचक में आएगा, क्योंकि यहाँ हमें कैसे से प्रश्न करने पर आंसर मिल रहा है। मेरा दोस्त कभी कभी आता है। मेरा दोस्त कब आता है? कभी कभी आता है। तो कभी कभी क्या है? कालवाचक है, यानी कभी कभी समय का बोध करा रहा है। ईश्वर सर्वव्यापक है। ईश्वर कहाँ है? ईश्वर सभी जगह है। तो ये सर्वव्यापक क्या है? ये स्थान का बोध करा रहा है, तो स्थानवाचक क्रिया विशेषण होगा यहाँ पर।
तुम वहाँ जाकर बैठो। तुम कहाँ जाकर बैठो? वहाँ जाकर बैठो। तो ये वहाँ क्या है? ये भी स्थानवाचक क्रिया विशेषण है। इस तरह ध्यान रखिएगा। अगला देखिए, इसे बार बार पढ़ो। इसे कब पढ़ो? बार बार पढ़ो। तो ये समय का बोध करा रहा है ना, तो ये है कालवाचक क्रिया विशेषण। बार बार कालवाचक क्रिया विशेषण के अंतर्गत आता है। तुम्हें शीघ्र ही पढ़ाई शुरू कर देनी चाहिए। तुम्हें कब पढ़ाई शुरू कर देनी चाहिए? शीघ्र। शीघ्र भी कालवाचक क्रिया विशेषण है। वह अचानक रोने लगा। वह कैसे रोने लगा? अचानक। अचानक क्या है? रीतिवाचक क्रिया विशेषण। मोहन और सोहन साथ पढ़ते हैं। मोहन और सोहन कैसे पढ़ते हैं? साथ पढ़ते हैं। साथ क्या है? यह भी रीतिवाचक क्रिया विशेषण है। तो इस तरह इन सबको ध्यान रखिएगा। अगला देखिए, अगला है अभ्यास प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सा क्रिया विशेषण का भेद नहीं है? अब आपने ध्यान से पढ़ा होगा तो आप इसका आंसर जरूर दे पाएंगे। जातिवाचक, रीतिवाचक, कालवाचक या परिमाणवाचक, इनमें से कौन सा है जो क्रिया विशेषण का भेद नहीं है? इसका आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो कैसे लगा यह भी बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए BLACKBOARD चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends.